करेंगे। चलिए आज हम बात करेंगे स्वस्थ रहने की मूल मंत्र। आप चाहेंगे तो कॉपी नोट लेकर भी बैठ सकते हैं मूल मंत्र जानने के लिए कि कैसे टाइप का हम जीवन भर स्वस्थ रह सकते हैं। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कैसे हम जीवन भर स्वस्थ रह सकते हैं। इसके लिए हमको 80% अपने खाने में बदलाव लाना बहुत ज़रूरी है। और इसमें अगर हम 20% वर्कआउट ऐड कर देना तो इसमें 4 चांदनी लग जाएगी, यानी 100% फिटनेस हमको मिलेगी। 80% खाने में बदलाव यानी पोषक युक्त खाना हमको खाना चाहिए। सुबह से लेकर शाम तक का हमको रूटीन बनाकर चलना चाहिए कि हमको दिन भर में ऐसा क्या क्या खाना चाहिए जिसमें हमको पौष्टिकता वाली चीज़ मिल सके। 80%। और अगर हम इसमें सुबह मॉर्निंग का या इवनिंग का जितना भी हमको समय मिल रहा है उसमें अगर हम 20% वर्कआउट ऐड कर देना तो इसमें हमको 4 चांदनी लग जाएगी जीवन भर स्वस्थ रहना। हेलो दोस्तों, my name is Om Prakash Vaishnaw, international health and wellness coach. आज हम बात करेंगे कैसे हम जीवन भर स्वस्थ रह सकते हैं। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि आपको नए नए हेल्थ से टॉपिक मिल सके। हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं और ये वीडियो जितना ज़्यादा हो सके लोगों तक शेयर कीजिए। तो आज हम बात करेंगे कैसे हम, क्या आप जीवन भर स्वस्थ बुढ़ापा की परवाह करते हैं, यानी स्वस्थ बुढ़ापा आने वाले समय में पाना चाहते हैं। देखिए, भारतीय स्वास्थ्य परिदृश्य क्या बोलता है, 60% heart patient to be Indians, यानी 60% लोगों तक हार्ट की समस्याएं पहुंच चुकी है। टाइमिंग is the trend, सोचो क्या बोल रही है। पेपर कटिंग की चीज़ें मैं पढ़ रहा हूँ ना, आप इस चीज़ को देख सकते हैं, पेपर कटिंग की चीज़ें मैं पढ़ रहा हूँ। By 30 half the world will be overweight, यानी 2030 तक ऐसा समय आने वाली है कि आधी दुनिया, ठीक है, मोटापे की ओर चली जाएगी। आधी दुनिया में सोच सकते हैं, आधी दुनिया भी तो भारत तीसरे नंबर पर हो ओवरवेट में, ठीक है, लेकिन 2030 यानी आज 2022 चल रहा है, यानी 8 साल का जो दशक आने वाली है, समय आने वाला है, उसमें बीमारियों की संख्या, मोटापाओं की संख्या आधा हो जाएगी। सोच सकते हैं आप इस चीज़ को। इंडियन हेल्थ सिनेरियो क्या बोल रहा है, इसको लेते हुए तो चलेंगे तब तो समझ आएगा आपको कैसे टाइप का हम जीवन भर स्वस्थ हो सकते हैं, कैसे इस चीज़ के बारे में हमको गलत खान पान की वजह से समस्याएं आ रही है। इंडियन हेल्थ सिनेरियो क्या बोल रहा है, हर चौथा भारतीय या तो डायबिटीज की मरीज है या होने की स्थिति में है। पर 15 करोड़ से भी ज़्यादा मोटापे से समस्याएं से ग्रसित हैं, शिकार हो चुके हैं। 3-3.5 करोड़ ऐसे व्यक्ति हैं जो हृदय रोग से परेशान हैं, हार्ट अटैक से परेशान हैं, और उसका मुख्य कारण है ब्लॉकेज। ब्लॉकेज क्यों, कैसे आती है? विजरल फैट बढ़ने से, किडनी लिवर का जो फैट परसेंट जो उसके साइज के अनुसार से जो उसमें लेयर बढ़ रही है, हमारे गलत खान पान की वजह से, बहुत ज़्यादा तेल मसाला ये सब चीज़ प्रयोग करने से, तो उसमें हमको ब्लॉकेज होने की समस्या होती है। धीरे धीरे ब्लॉकेज की समस्या आने से हार्ट अटैक की समस्याएं बढ़ सकती है। और मैं ये बताना भी चाहूँगा, अभी हार्ट अटैक में मौत की कारण लगभग 8-8.5 हज़ार हो गई है जो प्रतिदिन हार्ट अटैक के कारण मर जाते हैं। बच्चों के प्रतिदिन प्रतिदिन मोटापा बढ़ते जा रहा है। आप देखते होंगे आसपास में कैसे बच्चे मोटापा की ओर जा रहे हैं। ठीक है, भारतीय अन्य देशों के मुकाबले 3 से 4 गुना हृदय रोग से पीड़ित हैं। ठीक है, आप 1990 का जो दशक ले लें, कैसा टाइप का मतलब लोग स्वस्थ थे, क्योंकि मेहनत करते थे, किसानी करते थे, हल चलाते थे, खेती रापा का प्रयोग करते थे, ऐसा टाइप का स्थिति आज कौन करता है? Smart work. Smart work होने के साथ साथ क्या आपका खाना स्मार्ट हुआ है? नहीं। आज से 1990 में जो आप खाना खाते थे आप भी वैसे ही खाना खा रहे हैं, लेकिन जरा सा भी आपका पसीना नहीं बह रहा है। कहाँ पर कैलोरी खर्च करेंगे आप नॉर्मल खाना खाकर? अगर आप स्मार्ट वर्क कर रहे हैं तो आपका खाना भी स्मार्ट होना चाहिए, पौष्टिकता वाली होना चाहिए, जो आपको कम कैलोरी दे, अधिक एनर्जी दे, हाई प्रोटीन मिनरल्स आपके बॉडी को रिक्वायरमेंट के आल विटामिन प्रोटीन की पूरी तरह बॉडी को दे। ऐसा टाइप का स्मार्ट खाना होना चाहिए। लीवर पर असर डाल सकता है मोटापा। ठीक है, इंडियन वर्ल्ड डायबिटीज कैपिटल, यानी दिन प्रतिदिन लोगों के बीच डायबिटीज की समस्याएं आ रही है। महिलाओं को गर्भधारण करने में समस्याएं हो सकती है, मोटापा, ऐसा टाइप का स्थिति है। पेपर कटिंग, आज अगर आप पेपर पढ़ते होंगे ना तो उसमें हेल्थ का जो एक पेज बना रहता है ना हेल्थ से रिलेटिव, अब उस पेज को जरूर पढ़िए। कैसे टाइप का लोग बीमार होते जा रहे हैं, कैसे टाइप का लोग, ऐसा टाइप का समस्याएं आ रही है खाने पीने की वजह से। ये ओनली खाने पीने की वजह से होती है। जीवन शैली में कुछ ही सालों में ऐसे बदलाव आ गया है कि इंसान और ज़्यादा तेज़ी में से बीमार पड़ते जा रहे हैं। इस चीज़ को हम एक स्लाइड के माध्यम से बात करेंगे।
टीवी 1990 में जो टीवी का हालात था ये साइज का, यानी वो बहुत कम मेहनत करता था बेचारा, थोड़ा सा चलता था सुबह शाम, सुबह चलता था या शाम को चलता था, ऐसा टाइप का स्थिति था, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में चैनल भी नहीं थी, इसलिए सुबह देखते थे शाम को देखते थे, जैसे महाभारत का हो गया और बच्चों के लिए इधर उधर कुछ सकाला का बम बूम, ये सब चीज़ सीरियल मैंने भी उस चीज़ को देखा हूँ, इसलिए मैं आपको सीरियलों का नाम बता रहा हूँ, ठीक है। तो उस समय टीवी बहुत कम रूप में उपयोग किया जाता था, इसलिए बेचारा ये हालत था, ठीक है। और आज सुबह 6 बजे से चालू है तो रात को 10 बजे टीवी बंद हो रहा है, यानी उसका वर्क बढ़ गया है और इंसान का वर्क एकदम स्लो हो गया है। और 1990 में टीवी इसलिए भी कम चलता था कि लोग मेहनत करते थे, घर से बाहर निकल कर मेहनत करते थे, पसीना बहाते थे, इसलिए उस समय बॉडी फिटनेस में था, स्वस्थ थे लोग, ठीक है। और आज इंसान घर में है, बैठे बैठे खा रहे हैं, टीवी देखते देखते खा रहे हैं, मतलब मौज मस्ती, इंसान एंजॉय के लिए भी खाना खाता है, मौज मस्ती के लिए भी खाना खाता है, ठीक है। भूख लगता है तो खाता है, भूख नहीं लगता है तो भी खाता है, कुछ भी चीज़ खाया जाता है। मार्केट का जो भी चीज़ खाना खाते हो ना, वो अट्रैक्टिव होती है, मतलब वो अपने आप अपने ऊपर आकर्षित करती है। यानी आप एक मिक्सचर का पैकेट भी अगर आप उठाकर खा रहे हैं ना, उसमें ऐसा चीज़ डाला जाता है कि वो और खाने का मन करे, और भी खाने का मन करे। ऐसे करते करते हम इतना खाने वाले थे, लेकिन हम इतना कब खा जाए ना पता नहीं चलता। इतना मतलब अपने ओर वो मिक्सचर बिस्किट अपने ओर आकर्षित करती है कि मेरे को खा, और वही सब चीज़ खाने से हम धीरे धीरे अनहेल्दी होते जा रहे हैं। आज मान लीजिएगा आपको मैं ये चीज़ गलत लग रहा होगा तो क्या आप कुछ भी चीज़ मार्केट से रिलेटिव कुछ भी चीज़ मिक्सचर बिस्किट या खाते हैं तो आपको और खाने का इच्छा करता है कि नहीं करता है? मेरे को तो भाई करता था। कब मतलब थोड़ा सा मेरे को एक पैकेट खाने के चक्कर में मैं कई पैकेट खा जाता था मिक्सचर बिस्किट का, पता ही नहीं चलता था। ऐसा टाइप का हर एक व्यक्ति के साथ होता है। ऐसा कुछ चीज़ उसमें डाला जाता है जो मन को आकर्षित करे और खा मेरे को और खा, ऐसा टाइप का स्थिति सोच सकते हो। ये चीज़ धीरे धीरे अनहेल्दी होते जा रही है। पेपर कटिंग के फ्रंट पेज में ही इंसानों का मोटापा से रिलेटिव ऐसा है वैसा, हेल्थ से रिलेटिव टॉपिक का फोटो दिया जाता है। ये चीज़ को इंसान हल्के में ले रहे हैं। हार्डवर्क, पहले किसान, हर एक घर की बात बताऊं, हर एक घर के बच्चों जो व्यक्ति हैं वो मेहनत करते थे, पसीना बहाते थे और थाली भर, ठीक है, थाली भर भोजन खाते थे।
और आज स्मार्ट वर्क करते हैं और ऐसा टाइप का अगर उनका भोजन है तो मैं आपको 110% दावा के साथ बोल सकता हूँ, आज वो स्वस्थ है लेकिन आने वाले समय में स्वस्थ नहीं रहेगा। अगर वो उसका हैबिट ऐसा है, अगर वो एकदम स्मार्ट वर्क बैठ कर काम कर रहा है और ऐसी थाली भर भर के भर भर के वो खाया जा रहा है, खाया जा रहा है, खाया जा रहा है, आज वो स्वस्थ है, उसकी उम्र क्योंकि कम है। लेकिन जैसे जैसे वो 30 प्लस क्रॉस करेगा उसके शरीर में ना जाने कितनी बीमारियां उसको जकड़ लेगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन क्या बोल रहा है, 70% लोग खाने पीने के कारण ही डॉक्टर के पास जाते हैं। इस चीज़ को भी गूगल में आप सर्च कर सकते हैं। 70% लोग अगर डॉक्टर के पास जाते हैं उनकी गलत खान पान की वजह से जाते हैं। 70% बीमारी कैंसर है, हृदय रोग है, डायबिटीज है, बीपी है, शुगर है, कोलेस्ट्रॉल लेवल है, ये सब चीज़ होने का मुख्य कारण होता है हमारी गलत खान पान। 70% सोच सकते हैं। 50% बीमारियां पौष्टिकता की कमी के कारण खत्म हो चुकी है। भोजन में पोषक तत्व कमी होने के मुख्य 3 कारण आपको मैं बता दूंगा जो स्ट्रॉन्ग कारण है। स्ट्रॉन्ग, अगर ये चीज़ में थोड़ा सा बदलाव नहीं लाया गया, यानी जीवन में ऐसा टाइप का बीमारी से ग्रसित हो जाएगी, घर में एक एक सदस्य बीमार हो जाएंगे, सोच नहीं सकते। देखो, मुख्य पहला रीजन है फसल उगाने की तरीका। जनसंख्या में वृद्धि हो रही है तो फसल उगाने के तरीकाएं में बहुत बहुत गलत चीज़ों का प्रयोग किया जा रहा है, केमिकल, पेस्टिसाइड, ठीक है, अन्य प्रकार की उर्वरकता शक्ति को ख़त्म किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा मात्रा में खेतों में उपजाऊ की जा रही है, उपजाऊपन को बढ़ाया जा रहा है, जिसके वजह से पौष्टिकता की कमी हो रही है। स्टोर कर करके रख रहे हैं हमारे खाने को। हम घर में तो रखते हैं, इससे पहले और बड़े बड़े कोल्ड स्टोरेज में हमारे खाना को स्टोर किया जाता है, यानी बेसीजन कोई सा भी सामान आपको मिल जा रहा है। कुकिंग, फसल उगाने की तरीका बिगड़ी, ठीक है, स्टोरिंग करने का आदत बढ़ा और ये कम नहीं होने वाला है। तीसरा मुख्य महत्व कारण है घर में जो हम गलत तरीका से खाना बनाते हैं, इंडक्शन चूल्हा, गैस का चूल्हा, यानी हाई टेम्परेचर बढ़ा के जो हम खाना बनाते हैं ना, उसमें पौष्टिकता की कमी हो रही है। यानी आपको मैं बताया ना, 3 स्ट्रॉन्ग कारण हमारे शरीर, हमारे खाने से पोषक तत्वों की कमी होने के कारण। हमारे भोजन का आपको मैं सत्य बता दूं, हमको अभी घर के नॉर्मल खाने से, मार्केट खाने से मिल क्या रही है, शुगर, नमक, तंबाकू, वसा, chemical, pesticide, artificial colour, preservative colour, यानी पूरा और प्रदूषण, ये सब चीज़ हमको डेली रूटीन में मिल रहा है।
लेकिन डिफिशिएंसी, ज़रूरत क्या चीज़ की है हमारे शरीर को? प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, माइक्रोन्यूट्रिशन, पानी, फाइबर, अमीनो एसिड, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स, बोटानिकल कारक, ऐसे टाइप की चीज़ों की हमारे शरीर को नित्य प्रतिदिन ज़रूरत है। हमारे भोजन में जिन चीज़ों की अधिक प्रयोग करते हैं, शादी पार्टी या कुछ भी चीज़ रहे, हमारे भोजन में जब हम जिन चीज़ों का बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करते हैं वो हमको कार्य करने में ऊर्जा अधिक देते हैं, मतलब कैलोरी, ऊर्जा अधिक यानी कैलोरी बहुत देते हैं, जिसका वह काम होने की वजह से इस्तेमाल करते हैं और इस तरह से शेष ऊर्जा शरीर में फैट के रूप में इकट्ठा होती है। यानी हम कैलोरी बहुत ज़्यादा रूप में अगर हम शरीर में डाल रहे हैं, उस चीज़ को खर्च नहीं कर रहे हैं, तो फैट के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा, बदल जाएगा, आपके मोटापे को ले जाएगा आपको। जैसे कि है पिज्ज़ा है, बर्गर, चाउमीन, पराठा, मोमोज, ठीक है, दाबेली और पराठा, ऐसा टाइप का चाय है, कोल्ड ड्रिंक है, बिस्किट है, ड्रिंक है, ये सब चीज़ आज हमारे लाइफ स्टाइल का एक हिस्सा बन चुका है। और ये चीज़ खाने से हमको अधिक ऊर्जा मिल रही है और अधिक ऊर्जा को हम खर्च नहीं कर पा रहे हैं। अगर हमारे बॉडी को 1200 कैलोरी चाहिए, अगर हम 1500 खर्च ले रहे हैं हमारे शरीर में, अगर 300 चीज़ को खर्च नहीं कर पा रहे हैं, उसको एक दिन आपके शरीर में स्टोर नहीं होगा, लेकिन एक दिन तो ज़रूर हो जाएगा ना। ऐसे करते करते आप सोच सकते हैं कैसे टाइप का हम कैलोरी ले रहे हैं हमारे शरीर में और उस चीज़ को खर्च नहीं कर रहे हैं, इसी कारण इंसान मोटापे की ओर जा रहा है। <clears throat> National Institute of Nutrition data ने दावा किया है, भारतीय भोजन में 30 साल पहले जैसे ताकत नहीं रही। 30 साल पहले जो हमको पौष्टिकता मिल रही थी हमारे खाने में, वो धीरे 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 करके कम होते जा रहा है। मैं आपको कुछ चीज़ों के नाम बता देता हूँ जिसमें क्या चीज़ कितना मात्रा में कम हो गया है। मसूर की दाल में 10% प्रोटीन कम हो गई है। गेहूं से हमको कार्बोहाइड्रेट मिलती है, लगभग 9% घट गई है हमारे गेहूं से कार्बोहाइड्रेट। मूंग की दाल से हमको आयरन मिलती है, लगभग 6.12% आयरन घट चुकी है। आलू से हमको विटामिन बी, मैग्नीशियम, जिंक मिलती है, ठीक है, इसमें भी बहुत ज़्यादा मात्रा में वो चीज़ घट गया है। बाजरा से हमको कार्बोहाइड्रेट मिलती है जो लगभग 8-8.5% कार्बोहाइड्रेट घट गई है। टमाटर से हमको आयरन मिलती है, विटामिन बी मिलती है, जिंक मिलती है, लगभग 66 से 73% घट चुका है। इस चीज़ को आप हल्के में मत लीजिए।
सेब हम खाते हैं, इससे हमको आयरन मिलती है। लगभग 60% आयरन सेब के फलों से घट गई है। आप इस चीज़ को सोचिए, विचार विमर्श कीजिए, कैसा टाइप का चीज़ हम खाना खा रहे हैं। What is food and nutrition, खाना और पौष्टिकता में क्या अंतर है। हमारे घर का खाना और पौष्टिकता, मैं आपको इतना टाइम से यही बोल रहा हूँ, पौष्टिकता पौष्टिकता, पोषक तत्व वाली चीज़ें। तो खाना जो खाते हैं उसमें और पौष्टिकता में क्या अंतर है मैं आपको बता दूँ। खाना वह खाद्य पदार्थ है जो हम खाते हैं, जब भूख लगती है तब भी और नहीं लगती है तब भी। पौष्टिकता वह है जो हमारे शरीर को प्रतिदिन स्वस्थ रहने के लिए चाहिए। इस चीज को मैं एक उदाहरण के माध्यम से समझाना चाहूँगा। ऐसा तो कोई व्यक्ति नहीं है जिनके घर में गाड़ी नहीं होगा, यानी बाइक। उनका आप प्रॉपर तरीका से पेट्रोल और मोबिल का ख्याल रखते हैं। पेट्रोल वो गाड़ी का ऊर्जा है जो आपको एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। मोबिल गाड़ी का पोषक तत्व है जो गाड़ी को स्वस्थ रखता है, अच्छा रखता है, उसको फिटनेस में रखता है, वो आवाज़ नहीं करती है बेफिजूल। इसी प्रकार हमारे शरीर में होते हैं। खाना जो खाते हैं हमको काम करने के लिए उत्साहवर्धक करता है, लेकिन शरीर को जीवन भर स्वस्थ रहने के लिए क्या चाहिए? पोषक तत्व। पोषक तत्व चाहिए हमारे को जीवन भर स्वस्थ रहने के लिए। तो अब खाना तो खा रहे हैं काम करने के लिए, रन करने के लिए, क्या जीवन भर स्वस्थ रहने के लिए आप पोषक तत्व दे रहे हैं आपके खाने को, आपके शरीर को? नहीं ना। इस चीज़ में विचार विमर्श करना अति आवश्यक है। मैं एक न्यूट्रिशन एडवाइज़र हूँ, लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के बारे में बताता हूँ, कैसे टाइप का आप न्यूट्रिशन कहाँ से कैसे पा सकते हैं, इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। Calorie intake in more, calorie युक्त भोजन का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए इंसान को, ठीक है। अगर आप कैलोरी ज़्यादा इंटेक कर रहे हैं और आप कम वर्क कर रहे हैं, इससे आपका शरीर ऐसे से ऐसे होकर कब होगा पता नहीं चलेगा। अगर आप कैलोरी ज़्यादा ले रहे हैं और कम ले रहे हैं, कैलोरी कम ले रहे हैं और खर्च इतना कर रहे हैं, ऐसे एकदम सुस्त हो जाएंगे आप, मतलब कुछ नहीं कर पाएंगे, ऐसा टाइप का स्थिति है। कैलोरी वाली चीज़ों से बचें। अगर कैलोरी ले रहे हैं तो उस चीज़ को खर्च भी करें, ठीक है। अपनी जीवन शैली में विशेष रूप से आप पूछो क्या आप यूज कर रहे हैं। अगर आप स्ट्रेस में हैं चाय कॉफ़ी का अधिक मात्रा में उपयोग कर रहे हैं, शराब अल्कोहल का मात्रा बढ़ गया है, बढ़ा चुके हैं आप, धूम्रपान जैसी चीज़ों का प्रयोग कर रहे हैं, क्या आप मोटापा है की ओर चले गए हैं, क्या आप बहुत ज़्यादा मात्रा में मिठाइयों का प्रयोग कर रहे हैं। Analysis your life style, ask yourself. अपने जीवन में शैली को विश्लेषण कीजिए और अपने आप से पूछिए, क्या आप स्ट्रेस में हैं, चाय कॉफ़ी अधिक मात्रा में यूज करते हैं, अल्कोहल की मात्रा को ज़्यादा लेते हैं, धूम्रपान का उपयोग करते हैं, मोटापे की ओर क्या भी हैं आप, क्या अधिक मात्रा में आप मिठाइयों का प्रयोग करते हैं? अगर हाँ, तो इसमें हमसे आपको सलाह लेने की ज़रूरत है। अगर आप मोटापे की ओर में हैं, अगर ये चीज़ को अगर आप नज़रअंदाज कर रहे हैं तो आपको कब ऐसे बीमारियों को आप मतलब बुला लेंगे ना, आमंत्रित कर लेंगे कि आपको एहसास भी नहीं होगा, फील भी नहीं होगा आपको। देखिए, वसा कैलोरी का कार्य, अगर वसा, ठीक है, यानी कैलोरी अगर आप ज़्यादा रूप में ले रहे हैं, इससे पहले भी आपको मैं बताया, अगर आप कैलोरी ज़्यादा सेवन कर रहे हो और खर्च कम कर रहे हो तो आप इसमें मोटापा की ओर जा सकते हो। और कैलोरी अगर सेवन कम कर रहे हो और खर्च अगर आपका ज़्यादा है, मेहनत ज़्यादा है, तो आप इसमें दुबला पतला कुपोषण की ओर जा सकते हो। और अगर आपका कैलोरी मेंटेन है और आपका कार्य मेंटेन है तो आप जीवन भर स्वस्थ रह सकते हो। स्टडी के अनुसार पालक की एक चीज़ बताना चाहूँगा जो स्लाइड के माध्यम से, सन 1953 में एक कटोरी पालक से जो हमको आयरन मिलती थी, आज 2022 में 43 कटोरी पालक भी अगर हम एक साथ खा लें तो आयरन हमको नहीं मिल पाएगी। देखिए ये स्लाइड कैसे टाइप का इंसान ऐसे टाइप का होते जा रहा है। ये येलो पार्ट्स जो दिख रहे हैं आपको, येलो पार्ट्स, ठीक है, आप देख रहे होंगे येलो पार्ट्स जब दिख रहे हैं आपको, ये इंसान को अनहेल्दी करते जाता है। ये बाहरी जो येलो पार्ट्स दिख रहा है वो तो आपको मोटापे को ले जाएगा, लेकिन जो अंदर का जो येलो पार्ट दिख रहा है वो ना जाने आपको कितना बीमार करेगी, आप सोच नहीं सकते हो इस चीज़ को। आपका हाइट के अकॉर्डिंग सेंटीमीटर में आप उस चीज़ को नाप लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग अगर आपका हाइट है, जितना सेंटीमीटर आपका हाइट है उसमें 100 माइनस कर दीजिए, जितना बच रहा है वो आपका आदर्श वजन है। उस वजन में रहने की कोशिश कीजिए। अगर आपको नहीं समझ पा रहा है तो आप हमको फॉलो कीजिए, हम बताएंगे कैसे आपका पौष्टिकता वाली चीज़ को खाते हुए अपना मेंटेन कर सकते हैं, बॉडी को अपने आदर्श वजन में आ सकते हैं, अपने BMI को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, विजरल फैट को कंट्रोल कर सकते हैं, जितना उम्र है उतना उम्र के आप दिख सकते हैं। फैट परसेंटेज को जितना चाहिए उतना मेंटेन कर सकते हैं। स्केलेटल मसल्स, मांसपेशी का जो वर्क करने का जो ताकत रहती है, इस चीज़ को आप ठीक कर सकते हैं। तो आप हमको फॉलो कीजिए, हम बताएंगे कैसे टाइप का आप जीवन भर स्वस्थ रह सकते हैं। इसके लिए हम लोगों को अच्छे स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देते हैं। हमको नित्य प्रतिदिन पोषण युक्त खाना चाहिए, जैसे कि प्रोटीन, मिनरल्स, कार्बोहाइड्रेट, आवश्यक फैट, ठीक है, फाइबर, हर्ब्स, पानी इत्यादि। ये चीज़ हमको डेली रूटीन में चाहिए। न्यूट्रिशन, वाई न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन क्या करता है? वृद्धि एवं विकास को, रोगों को लड़ने की क्षमता प्रदान करता है, पौष्टिकता की घटक को पूरी करता है, आपको जीवन में स्वस्थ रहने की मदद करता है, न अपने नर्वस सिस्टम को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जल्दी बुढ़ापा नहीं आने देता है, जवां बनाए रखता है, तनाव पुष्टि एवं जीवन शैली खाने की आदत में बदलाव करता है, रोगों को लड़ने की क्षमता प्रदान करता है, इम्यून सिस्टम को बरकरार रखता है। न्यूट्रिशन यानी पोषक तत्व वाली चीज। लास्ट में एक बार और बोलूँगा, जिस तरह अपने गाड़ी की ख्याल रखते हैं उसी प्रकार अपने शरीर की ख्याल रखिए। वो भी एक इंजन है, आप अन्य प्रकार की चीज़ें उसमें ना डालिए। आपको हम बताएंगे कैसे टाइप का आप पौष्टिकता वाली चीज़ कहाँ से मिलेगी, कैसे मिलेगी, कैसे उस चीज़ को उपयोग करना है, कैसे आप अपने शरीर में बदलाव ला सकते हैं। Thank you so much. आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें ताकि आपको नया नया जानकारी मिल सके। मेरा नाम Om Prakash Vaishnav है, इसी के नाम से मेरा चैनल है। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि नए नए जानकारी आपको, नए नए हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक आपको मिल सके। मैं एक बिजनेस कोच भी हूँ जिसमें लोगों को अच्छी पार्ट टाइम इनकम के लिए भी मैं सलाह देता हूँ। इसलिए आप हमारे चैनल को फॉलो करते रहिए और आपको नया नया जानकारी लेते रहिए। Thank you so much.